अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोगों ने ये डिफिब्रिलेटर तो देखा ही होगा। इसके ज़रिए पेशेंट को जो है वो इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है, जिसके ज़रिए जो है उसके दिल को दोबारा से धड़कने पर मजबूर किया जाता है। बेसिकली ये जो डिफिब्रिलेटर है ये कैपेसिटर के बेसिस के ऊपर काम करता है, यानी कि एक Capacitors होता है जो कि डिस्चार्ज होता है और बहुत ही ज़्यादा एनर्जी को रिलीज़ करता है, और जब वो एनर्जी को रिलीज़ करता है उसी एनर्जी के ज़रिए दिल को धड़काने की कोशिश की जाती है। इसी तरीके से जो कैमरे का फ्लैश होता है वही बेसिकली वर्क करता है इस प्रोसेस पर कि एक Capacitors होता है जो कि डिस्चार्ज होता है और डिस्चार्ज होने पर एनर्जी रिलीज़ करता है, जिससे जो कैमरे का फ्लैश है वो रोशन हो जाता है। इसी तरीके से मुख्तलिफ जो कंप्यूटर के कंपोनेंट्स होते हैं उनके अंदर Capacitors को इस्तेमाल किया जाता है एनर्जी को स्टोर करने के लिए। यानी कि ये बात कंफर्म है कि एनर्जी को जो है वो Capacitors के अंदर स्टोर किया जाता है, और ये जो एनर्जी स्टोर होती है किसी भी Capacitors में वो एक्चुअली कुछ नहीं होती, जस्ट एक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी होती है जो कि रिलेटेड होती है वोल्टेज और चार्ज ऑन the Capacitors पर। यानी कि दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है वो एनर्जी, एक तो वो डिपेंड करती है वोल्टेज पर और दूसरा डिपेंड करती है कि उस Capacitors पे चार्ज कितना है। अगर हम Capacitors की वर्किंग देखें तो हम जानते हैं कि जब Capacitors को बैटरी के साथ कनेक्ट किया जाता है तो जो चार्ज होते हैं वो Capacitors की प्लेट्स के ऊपर स्टोर हो जाते हैं, और जब उस Capacitors को डिस्चार्ज किया जाता है तो वही जो एनर्जी उसने एब्जॉर्ब की हुई होती है थ्रू बैटरी, उसी वही एनर्जी जो है वो उसकी प्लेट्स के दरमियान में स्टोर होती है एज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी। और जब Capacitors डिस्चार्ज होता है तो दरअसल वो उसी एनर्जी को रिलीज़ करता है जिसके ऊपर वह तीनों चीज़ें जो मैंने आपको बताई, कार्डियक अरेस्ट वाली मशीन जो इस्तेमाल होती है, या कैमरे का फ्लैश इस्तेमाल होता है, या इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट इस्तेमाल होते हैं, वो सारे के सारे डिपेंड करते हैं energy stored in a Capacitors पर। तो अगर हम फार्मूला ड्राइव करते हैं energy stored in a Capacitors का, तो सपोज कर लेते हैं कि एक बैटरी है जिससे जो है वो चार्ज क्यू जो है वो मूव करता है, यहाँ से चार्ज क्यू जो है वो मूव करता है, नतीजे में पॉजिटिव चार्जेस आ गए यहाँ प्लेट के ऊपर और यहाँ पर जो है वो नेगेटिव चार्जेस आ गए। तो इस तरीके से जो है वो चार्ज स्टोर हो रहा है, इस पर पॉजिटिव क्यू स्टोर हो रहा है और इस पर नेगेटिव क्यू स्टोर हो रहा है। बाकी बैटरी का वोल्टेज अगर वी है तो जो प्लेट्स के दरमियान में पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो भी वी के बराबर होगा। और सपोज कर लेते हैं कि जो Capacitors है इसकी कैपेसिटेंस सी के बराबर है, ठीक है। तो अब अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ कि कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा इस Capacitors पर, तो भाई एक तो यह है कि जब हमने अभी ऑन नहीं किया तो बैटरी का जो वोल्टेज है वो प्लेट्स के ऊपर कितना आएगा, वो ज़ीरो इफेक्ट करेगा, और जब ऑन कर देंगे तो जो वोल्टेज है वो बराबर हो जाएगा वी के। तो मैं ये कर देता हूँ एट इनिशियल कंडीशन, अगर हम इनिशियल कंडीशन की बात करें तो इनिशियल कंडीशन के अंदर वी आई कर देता हूँ, इनिशियल वोल्टेज बराबर है ज़ीरो के, ठीक है। और अगर फाइनल कंडीशन देखें, फाइनल कंडीशन, तो बाद में जो कैपेसिटर की प्लेट्स हैं उनके दरमियान का जो वोल्टेज है वो बराबर हो गया है वी के, क्योंकि इसका वोल्टेज भी वी के बराबर है, ठीक है। देन बात यह है कि अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ एवरेज वोल्टेज या average potential difference across plates, plates के दरमियान में जो एवरेज पोटेंशियल डिफरेंस आया है वी से जाहिर कर देता हूँ, और वो हो जाएगा V I plus V F divide by two. Average के लिए ए वी लिख देते हैं ताकि याद रहे। अच्छा जी, इनिशियल वोल्टेज ज़ीरो के बराबर है, फाइनल वोल्टेज वी के बराबर है, डिवाइड बाय टू कर देते हैं, तो इसका मतलब एवरेज वोल्टेज बराबर आ गया वन अपॉन टू वी के, ठीक है। ये जो आंसर आया बेसिकली हमारे पास एवरेज वोल्टेज के बराबर आया है। अब अगर हम डेफिनेशन इस्तेमाल करते हैं, according to the definition of potential difference, V is equal to work done per unit charge, ठीक है ना। पोटेंशियल डिफरेंस बराबर होता है work done per unit charge के, तो ये आ गया वर्क डन और ये आ गया चार्ज यानी कि क्यू। और हम ये भी कह सकते हैं कि energy stored per unit charge, ठीक है ना। पोटेंशियल डिफरेंस क्यों, क्यों कह सकते हैं, क्योंकि energy is the ability to do work, तो वर्क उतना ही होगा जितनी एनर्जी है। अच्छा जी, इस केस के अंदर, इन दिस केस समझने की कोशिश करें तो जो वोल्टेज है वो एवरेज वोल्टेज है, वो बराबर आ जाएगा energy stored per unit charge. Rearrange करा तो एनर्जी स्टोर्ड बराबर आ जाएगा क्यू इंटू एवरेज वेलोसिटी के, ठीक है जी, सॉरी एवरेज पोटेंशियल डिफरेंस के। और ये जो एवरेज पोटेंशियल डिफरेंस है इसको हमने वन अपॉइंट टू वी का नाम दिया था, जो वैल्यू आई थी इसकी ये आ गया था average voltage one upon two V के, जो मैक्सिमम वोल्टेज है यू। तो इसका मतलब energy stored in a capacitor बराबर आ सकता है one upon two Q V के, ठीक है ना। अगर किसी न्यूमेरिकल के अंदर या किसी कंडीशन के अंदर हमें चार्ज और पोटेंशियल डिफरेंस मालूम है तो कितनी एनर्जी स्टोर हो रही है वो इस फॉर्मूले से पता लग जाएगी। बट एक फार्मूला हम और जानते हैं, वो ज़्यादा बेहतर फार्मूला है। एज वी नो दैट एक फार्मूला है कि Q बराबर होता है सी वी के। तो मैं चाह रहा हूँ कि एक फार्मूला कैपेसिटेंस के बेसिस के ऊपर भी आ जाए, तो फिर क्या बनेगा अगर मैं इसी वैल्यू को इक्वेशन वन में पुट करूँ, equation one implies that energy stored in a capacitor one upon two आएगा, क्यू की जगह पे सी वी आएगा और पहले से वी लिखा हुआ है, तो इसका मतलब फार्मूला आ गया one upon two C V का स्क्वायर, ठीक है। दोनों फार्मूले हैं और दोनों फार्मूले इस बात को शो करते हैं कि जो एनर्जी स्टोर होती है कि किसी भी कैपेसिटर में वो किस चीज़ पर डिपेंड कर रही है। अब जाहिर सी बात है जितना ज़्यादा चार्ज स्टोर होगा उतनी ही ज़्यादा एनर्जी स्टोर होगी, और वो डिपेंड कर रहा है कि पोटेंशियल डिफरेंस कितना है। फिर डिपेंड करता है कि जो कैपेसिटर है उसकी कैपेसिटेंस कितनी है, और वी के ऊपर तो डिपेंड कर ही रहा है पोटेंशियल डिफरेंस के ऊपर। ठीक है, तो इस तरीके से दोनों फॉर्मूले हम ड्राइव कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि जो energy stored in a capacitor है वो किन फैक्टर्स पर डिपेंड करती है।